नमस्कार दोस्तो आपका हमारी यूटूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज के वीडियो में आपको एक ऐसा घरोली नुस्का बताने आ रहा हूँ यह नुस्का आपके बालों की ग्रोप को काफी तेही से बढ़ाएगा साथी आपके बालों को काफी तेही से काला बनाएगा दोस्तो इस वीडियो में मैंने जो भी चीए लिए एकदम आसान चीए है आपको पढ़ी आसानी से आपके घर के आसपास ही मिल जाएगी दोस्तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब करें साथी वीडियो को लाइक और से करना ना भूलें दोस्तो इसके लिए आपको सबसे पहले खाली कटोरी लेनी है और इस खाली कटोरी में आपको सबसे पहले जोची लेनी है वो दोस्तो धाई आपको यहाँ पर दो चमबचिस में धाई एड़ करना है दोस्तो धाई हमारे बालों के लिए काफी अच्छा होता है धही एक ऐसी चीज़ा जो बालों के क्वाल्टी को ठीक करने का काम करती है इसमें धेल सारा प्रोटिन होता है जो बालों के लिए बेहदी जरूरी होता है साथी इसके बाल आपको लेना दोस्तो कलोंजी आपको कलोंजी की सीवी किनारा स्टोर पर बड़ी असानी से मिल लेगी आपको पांच रुपे की कलोंजी लानी है और इसमें आपको जो कलोंजी को मिक्सी की साथा से पीस कर इसका बारीक पाउडर बना लेना है जो कि दोस्तो मैंने इसका पाउडर बना के पहले से त्यार रखा हुआ है आपको इसमें एक चम्मस कलोंजी के पाउडर का एक्ट करना है दोस्तो कलोंजी का पाउडर मैंने यापर इसलिए इस्तमाल किया है क्योंकि कलोंजी पाउडर में वो सारी सक्तियां होती है जो हमारे बालों को जर से काला बनाती है साथी कलोंजी पाउडर हमारे बालों की ग्रोप को भी काफी तेही से बढ़ाता है इसकी मदब से आप अपने बालों को काफी तेही से एक हफ्ते के अंदरी लंबा कर सकते है अब इसके बाद दोस्तों आपको अगली चीज़ों लेनी है वो दोस्तों नारील का तेल आपको पेरा सूप नारील का तेल लेना है ये दोस्तों एकडम पियोर नारील का तेल होता है नारियल का तेल गुणों की खान होता है और बालों के लिए तो नारियल तेल हर प्रिकार की समस्या कर समाधान है बालों में नारियल तेल लगाने के फायदे हर किसी को पता नहीं है फिर भी वो इसका प्रियोग करते हैं नारियल तेल है इतना गुड़कारी जिसके कारण सभी लोग इसका प्रियोग बहुत समय से करते आ रहे हैं नारियल तेल के फायदे बालों को सुष्ट रखने और बालों की समस्या को दूर करने के लिए उपयोग किये जाते हैं बालों में नारील तेल लगाने के फायदे, बालों से डेंड़ा फटाने, बालों को मजूद करने, बालों के ज़रने से रोकने, आदी समस्या को दूर करने में बहुती मदद करते हैं तो दोस्तो आपको इसमें एक चम्मस नारील का तेल एड़ करना है अगर आपके पास नारिल का तेल नहीं है तो आप इसमें सरसों का तेल भी इस्तमाल कर सकते हैं अब दोस्तों आपको इन तीनों चीयों को अच्छे से मिक्स करके इसका पेस्ट बना लेना है इस तरीक से दोस्तों यह आपका पेस्ट बन के तयार है अब इस पेश्ट को अपने बालों की जड़ों में अच्छे से मालिस करनी है और फिर इसके बाद बचे हुए पेश्ट को अपने बालों की जड़ों से लेकर बालों के सिरे तक लाकर 15 मेट के लिए छोड़ दें फिर इसके बाद आप किसी भी सेम्पूस अपने बालों को दोकर साफ कर लें दोस्तो इस उपाय को आप हपते में दो बार करें दो बार करने से आपके बालों की ग्रोप काफी तेह से बढ़ेगी आपके बाल काफी तेह से आले होने लेंगे तो दोस्तो आप इस निश्के को जादा से यादा अपने दोस्तों शेयर करें वीडियो को लाइक करें और हमारे यूटूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें जिससे की नए नी वीडियो नए नी जानकारी आप तक पहुंचती रहे मैं आपके लिए फिल लाओ को अच्छा सब वीडियो सब तक के लिए दोस्तों बाई बाई